हेलो स्टूडेंट्स, रियल एनालिसिस के फोर्टीन्थ लेक्चर में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने equivalence relation, reflexive relation, symmetric relation and transitive relations के बारे में जाना था। आज की वीडियो में हम लोग काउंटिंग ऑफ रिलेशन सीखेंगे, मतलब कितने reflexive relation होते हैं, कितने symmetric relation होते हैं, कितने equivalence relation होते हैं, इनको हम लोग निकालना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिएगा, मैंने आपको रिलेशन काउंट करना तो सिखाया है, अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देखते हैं तो आपको पता होगा, ठीक है। मैंने पहले भी रिलेशंस काउंट करना सिखाया है। सपोज़ करिए आपके पास दो सेट हैं, let A comma B be two sets. मान लेते हैं आपके पास दो सेट हैं, ठीक है, और मान लेते हैं ए के पास एन एलिमेंट्स हैं और बी के पास एम एलिमेंट्स हैं, ठीक। मतलब इस ए सेट के अंदर एन एलिमेंट्स हैं और बी सेट के अंदर एम एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो मैं जानता हूँ कि ए क्रॉस बी के अंदर कितने एलिमेंट्स होंगे, n into m that is N m elements होंगे, है ना। ए क्रॉस बी के अंदर कितने एलिमेंट्स होंगे, एन एम एन एलिमेंट्स होंगे, ठीक है। और रिलेशन क्या होता है, रिलेशन जो होता है एक ऐसा सेट जो कि ए क्रॉस बी का क्या हो जाए, सबसेट हो जाए। तो अगर मैं कोई सा भी एक सेट ले लूँ आर जो कि ए क्रॉस बी का सबसेट हो जाए, तो फिर हम लोग इस आर को रिलेशन कहते थे, ये मैंने आपको बात बताई थी, ठीक है। मतलब इस ए क्रॉस बी का अगर आप कोई सा भी सबसेट ले लेंगे तो वो हमेशा रिलेशन बनता है। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ क्या कि ए क्रॉस बी के पास जितने सबसेट होंगे उतने ही रिलेशंस होंगे, ठीक है। अब मैंने आपको नंबर ऑफ सबसेट्स फाइंड करने का तरीका बताया था। नंबर ऑफ सबसेट्स फाइंड करने का तरीका होता है टू का पावर एन, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई एक सेट है ए, ठीक है, इसके अंदर एन एलिमेंट्स हैं, ठीक। तो इस सेट के पास कितने सबसेट्स होंगे उसका फॉर्मूला होता है टू का पावर एन। मतलब सेट के अंदर जितने एलिमेंट्स हों उतना ही पावर लगा दीजिए टू के ऊपर, तो आपका नंबर ऑफ सबसेट्स निकल आएगा, ठीक है। लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें फाइंड करना है कितने रिलेशन हो सकते हैं ए क्रॉस बी पर। तो जितने सबसेट होंगे ए क्रॉस बी के उतने रिलेशन होंगे। तो ए क्रॉस बी के पास कितने सबसेट होंगे, तो हमें जानना पड़ेगा ए क्रॉस बी के अंदर एलिमेंट्स कितने हैं। तो ए क्रॉस बी के अंदर एन एम एलिमेंट्स हैं, तो मैं कह सकता हूँ number of subsets of A cross B जो होगा वो टू का पावर एन एम हो जाएगा। हमें बस इस एन के जगह एन एम रखना होगा, तो हमें क्या मिल जाएगा, number of subsets of A cross B. तो यहाँ पे मैं लिखूँगा number of number of subsets of subsets of A cross B, कितने सबसेट्स होंगे, टू का पावर एन एम, ठीक है।
नंबर ऑफ सबसेट्स काउंट करने का तरीका क्या है कि टू का पावर जितने एलिमेंट्स हों उस सेट में वो लिख दीजिए। तो ए क्रॉस बी के अंदर एन एम एलिमेंट्स थे तो मैंने टू का पावर क्या लगा दिया, एन एम लगा दिया, ठीक है। अब देखिएगा जितने भी सबसेट होंगे वो सब के सब रिलेशन होंगे, क्योंकि यही तो रिलेशन का डेफिनेशन होता है। तो मैं कह सकता हूँ कि नंबर ऑफ रिलेशन जो होंगे, number of relations on A cross B, ये क्या होगा, टू का पावर एन एम हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यही चीज़ याद रखनी है कि कितने सब रिलेशंस होंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। अब हम लोग काउंट करेंगे रिलेशन ऑन ए सेट्स को, ठीक है। मतलब किसी एक सेट पे कितने रिलेशन होते हैं उसको हम लोग निकालना सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं फिर। तो अब हम लोग सीखने जा रहे हैं counting of relation on a set, ठीक है। अब पहले हमें समझना पड़ेगा रिलेशन ऑन ए सेट क्या होता है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको बहुत पहले ही बताई थी कि सपोज़ करिए आपके पास एक सेट है ए जिसके पास एन एलिमेंट्स है, ऐसा मान लेते हैं, ठीक है। तो आप कोई सा भी सबसेट ले लीजिए ए क्रॉस ए का, तो वो रिलेशन कहला जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, relation on relation on a set हो जाएगा। देखिए रिलेशन और रिलेशन ऑन अ सेट में फ़र्क होता है। जब हम लोग रिलेशन ऑन अ सेट की बात करते हैं तो वो एक सेट पे होता है, और जब नॉर्मल रिलेशन बोलते हैं तो वो दो सेट पे होता है, यानी ए क्रॉस बी पे होता है, ठीक है। तो किसी सेट को आप रिलेशन तब कहेंगे जब वो ए क्रॉस ए का क्या हो जाए, सबसेट हो जाए, ठीक। तो अब हम किसी तरह अगर ये फाइंड कर लें कि ए क्रॉस ए के पास कितने सबसेट्स हैं, तो एक्चुअली में हम लोग निकाल पाएंगे कि कितने रिलेशन हो सकते हैं किसी एक सेट के ऊपर, ठीक है। तो अभी मैंने आपको बताया था कुछ देर पहले कि number of number of subsets find करने का तरीका क्या होता है। नंबर ऑफ सबसेट्स फाइंड करे, करने का तरीका होता है टू का पावर एन। मैं बोलूँ number of number of subsets of A cross A, number of subsets of A cross A, A cross A के पास कितने सबसेट्स होंगे, तो क्योंकि ए के पास एन एलिमेंट्स हैं तो ए क्रॉस ए के पास n into n that is n square elements होंगे, तो टू का पावर एन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ ए क्रॉस ए के पास इतने सबसेट्स होंगे, और अगर ए क्रॉस ए के पास इतने सबसेट्स हैं तो नंबर ऑफ रिलेशंस कितने हो जाएंगे, number of relations on A, तब ए के ऊपर कितने रिलेशंस होंगे, इतने ही, टू का पावर एन स्क्वायर, ठीक है। समझिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है।
तो क्या आपको ये समझ में आया कि ये formula आया कैसे है? समझ में आया होगा तो अच्छी बात है, डेरिवेशन सीखना ज़रूरी होता है। हालांकि ये सब चीज़ें मैंने आपको बहुत पहले ही बता रखी थी। तो अब हम लोगों ने पता कर लिया कि आ, किसी सेट के ऊपर कितने रिलेशंस हो सकते हैं। अब मैंने आपको पिछले वीडियो में reflexive relation, symmetric relation, इन सब के बारे में भी बताया था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि अब कितने reflexive relation होंगे, कितने symmetric relation होंगे और कितने equivalence relation होंगे। तो सपोज़ करिए आपके पास एक सेट है जिसके पास एन एलिमेंट्स हैं, ठीक है। Let A be a set, ठीक, जिसके पास एन एलिमेंट्स हैं। तो number of number of reflexive relation count करने का तरीका होता है, number of reflexive relation, number of reflexive relation on set A, इसका formula हो जाएगा टू का power n n minus one, ठीक है। मतलब अगर इस ए सेट के पास एन एलिमेंट्स हैं तो आप इसमें कितने reflexive relation खोज सकते हैं, टू का power n n minus one, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट formula है, इसका डेरिवेशन मैं अभी नहीं, जब मैं ग्रुप थ्योरी पढ़ाऊंगा तब कराऊंगा इसका डेरिवेशन, अभी डेरिवेशन समझने की इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं number of number of symmetric number of symmetric relations, number of symmetric relation on set on set A, कितने symmetric relation होंगे, इसका formula होता है टू का power n n plus one divided by two, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो फॉर्मूले बताए हैं, number of reflexive relation count करने का तरीका, number of symmetric relation count करने का तरीका। Number of transitive relation count करने का कोई तरीका नहीं होता है, ठीक है। Number of number of equivalence relation count करने का तरीका ज़रूर होता है, ठीक है। Number of equivalence relation जो होता है वो एक्चुअली में पार्टीशन ऑफ एन के इक्वल हो जाता है। मतलब इस ए सेट के पास अगर एन एलिमेंट हैं तो आप पार्टीशन ऑफ एन निकाल दीजिए, जो भी पार्टीशन ऑफ एन की वैल्यू आएगी वही number of equivalence relation बता के चला जाएगा, ठीक है। मतलब इस ए के पास कितने equivalence relation होंगे, पार्टीशन ऑफ एन हमें बता के चला जाएगा। अब देखिएगा पार्टीशन ऑफ एन निकालते कैसे हैं, उम्मीद करता हूँ यही आपको नहीं आता होगा निकालने। जैसे सपोज़ करिए पार्टीशन ऑफ वन निकालना है, तो वन को कितने तरीके से लिखा जा सकता है, सिर्फ एक तरीके से, तो इसलिए वन का पार्टीशन वन ही होगा। पार्टीशन ऑफ वन क्या होगा, वन होगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं बोलूँ पार्टीशन ऑफ टू, तो टू को कितने तरीके से लिखा जा सकता है, एक तरीका है नॉर्मल टू लिख दीजिए, एक तरीका है वन प्लस वन लिख दीजिए, ठीक है। तो दो तरीके हैं, तो पार्टीशन ऑफ टू की वैल्यू क्या हो गई, टू हो गई। उसी तरह अगर मैं पार्टीशन ऑफ थ्री की बात करूं तो थ्री को थ्री लिख सकते हैं, वन प्लस टू लिख सकते हैं, one plus one plus one लिख सकते हैं। तो टोटल तीन तरीके हैं, इसलिए पार्टीशन ऑफ थ्री की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। अब ज़रा देखते हैं पार्टीशन ऑफ फोर की वैल्यू क्या होगी। पार्टीशन ऑफ फोर की वैल्यू होगी, एक तरीका है एक नॉर्मल फोर लिख दीजिए, एक तरीका है कि one plus two plus one लिख दीजिए, ठीक है, एक तरीका है वन प्लस थ्री लिख दीजिए, एक तरीका है टू प्लस टू लिख दीजिए, एक तरीका है one plus one plus one plus one लिख दीजिए, है ना। तो टोटल कितने तरीके हो गए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच तरीके से हम लोग फोर को लिख सकते हैं। तो इसलिए partition of partition of four की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव हो जाएगी। इसी तरह निकाला जाता है, ठीक है। आप बहुत बड़े बड़े नंबर का पार्टीशन नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि उसको निकालने का दूसरा तरीका होता है, ठीक है, और रामानुजन ने खोजा हुआ है, द ग्रेट रामानुजन सर ने, ठीक है। तो मैंने अभी आपको फ़िलहाल पार्टीशन निकालना सिखाया है और मैंने ये भी बताया है कि किसी सेट के पास कितने इक्विवेलेंस रिलेशन होंगे वो आप कैसे निकाल सकते हैं। बस आप पता करिए कि उस सेट में कितने एलिमेंट हैं और जितने एलिमेंट होंगे उसी का पार्टीशन कर दीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि उस सेट के पास कितने इक्विवेलेंस रिलेशन है, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूले हैं, मैंने इनका डेरिवेशन नहीं करवाया है, ठीक है। जब मैं ग्रुप थ्योरी पढ़ाऊँगा तभी डेरिवेशन कराऊँगा इन तीनों का, अभी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि रियल एनालिसिस में आ, कहीं भी reflexive, symmetric और equivalence relation की जरूरत नहीं पड़ेगी। ग्रुप थ्योरी में पड़ेगी तो वहीं यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, इसको अटेंड जरूर करिएगा। होमवर्क है आपका, पहला होमवर्क है कि पार्टीशन ऑफ सिक्स निकालिएगा और दूसरा है कि number of number of symmetric number of symmetric relations पता करिएगा, number of symmetric relation on on set of vowels, set of vowels, set of vowels के पास कितने symmetric relation होंगे ये आपको पता करना होगा, ठीक है। और number of number of equivalence, number of equivalence relation, number of equivalence relation on set of vowels, ये भी निकाल लीजिएगा कि सेट ऑफ वॉवेल्स के पास कितने इक्विवेलेंस रिलेशन होंगे। और number of number of reflexive, number of reflexive relations on set of vowels, ये भी फाइंड करिएगा, ठीक है। तो इन तीनों क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चार क्वेश्चन है टोटल, एक तो पार्टीशन ऑफ सिक्स निकाल के बताना है, फिर इन तीनों क्वेश्चन का जवाब देना है। बहुत ईजी है, खाली आपको एन की जगह वैल्यू पुट करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।